हम कान है हम प्यार दुनिया को दिखाएंगे जोटे जो परवत ही हमें तब रोक पाएंगे हलो and welcome everyone. मेरा नाम है दीपक वाध्वा. आज हम है एक special person के साथ जिनका नाम है गोरव पाटिदार. गोरव के बारे में गोरव से ही पूछूंगा बट पहले आपको थोड़ा सा introduction देता हूँ. गोरव पार्टीदार हमारे student है मध्या परदेश से जिन्होंने recently IBPS AFO अब सब लोग जानते हैं उसमें All India टॉप किया है All India इनका rank 1 है इन्होंने out of 187 mark secure किया है मेरा इस वीडियो का छोटा सा purpose है कि मैं गोरव जी से कुछ बाते कर सकूँ और आप तक डिलीवर कर सकूँ कि छोटा सा message कि हमें अगर IBPS AFO या फिक किसी और competitive exam की तयारी करनी है तो किस तरीके से करनी चाहेगी तो सबसे पहले तो गोरव जी आपका welcome करता हूँ and congratulations आपको आपने All India टॉप किया Thank you sir Guruji पहले अपने बारे में थ्वड़ा सा बता दीजिए Yes sir मेरा नाम Goro Patidar है और मैं तार डिस्टिक मजपदेश के एक चोटे से गाव अमोजया का रेने वाला हूँ और मेरी फेमिली में दो मेंबर है मैं और मेरी मजड मेरी पापा नहीं है तो घर का काम भी में देखता हूँ साथ में उस्टोनों काम मजड पढ़ेगी के साथ में वो भी के और मैंने All India प्रस्टे इंडिया से पताया है और वेंकोप इंडिया मेरी मिला है Okay Guruji जैसा कि मैंने शुरूम बोला कि मेरी वीडियो का छोट असा परपस है कि मैं मेरे इन वीडियो को देखने हैं इस टाइम पर इनको एक मैसे डिलिवर कर सोगे हमें स्टडी कैसे करने मैं कुछ इनक बाते आपसे पूछता जाओंगा सबसे पहले बात करो content की content की बात करता हूँ आपको क्या लगता है जह हम selection की बात करते हैं जरूर नहीं है कि इस वीडियो को दिखने वाला बच्चा हमारा स्टूडेंट है हमारी कोचिंग का पाट है बहुत सारे लगों है जो शायद कोचिंग को अफोड नहीं भी कर सकते अगर मैं content की बात करूँ बच्चा बहुत जगया मूव करता है study के लिए उसे किसी coaching के notes मिल सकते हैं उसे कोई अच्छी books मिल सकते हैं उसे test series मिल सकते हैं तो my first question is कि content कितना important role play करता है आपके selection में content बहुत जरूरी होता है अगर content सही है तो आपको चीजे आसानी से आप अपने लक्ष की और बढ़ताएंगे अगर content आपका exam जो है जो पूछना चाता है यूपीस जो पूछता है उसके according कर अपने exam की preparation करेंगे तो वह अपने लिए सही होगा और जो आईपेस पूछता ही नहीं अगर वह पढ़ेंगे तो कोई मतलब का नहीं रह जाएगा और एक चीज और अगर आपन एक चीज को लेके वही से अगर पढ़ते हैं बार-बार उसी को रिविजन करते हैं तो चीज बात ज्यादा समय ते याद एती बजाई के अलग-अलग जगे से अलग-अलग पढ़ो इससे एक चीज अगर आप जो पढ़ रहे हो उसी को बार- तो इस बार तो कोराने के वज़े से नोट्स तो लेट आया थे लेगिन ओनलाइन फिर भी हमने अच्छा बड़ा था लेट आ गया थे फिर उस बात वोक्स से पड़ा था अच्छा पड़ने वाला लेकिन उसे सब कुछ पड़ लिया हमारे नोर्स बुक्स कहीं और से कुछ मिला और उस बच्चे का सेलेक्शन नहीं हुआ तो जो आप बात कह रहे हैं मैं उसे एक्सेप्ट करता हो रहां ऐसा है कि हमें बहुत सारी बुक पढ़ने के बजाए एक की वाद अउन् gutes मुझे मुझे प्रैक्टेश करना थिर्व करनां मैं उसे जके लिए कुछ टेस्ट आइब करने मुद्दियों को ऑनलाइज करना कीटेश करना प्रैशलो बहुत जा ज़यरा ज़रूरिquency मतलब अधाब पढ़ने से जना जरूरूरिक्टेक तार्व अग कार पता हे और किता नहीं पता है। और की ज़िए रूक रही है। जिसे टेस्ट्ट होता था। मैंने टेस्ट बहुत अटेंब करें। इस कोचिंग यला दूसरी कोचिंग से भी टेस्टिश्ट में लिए हैं कि मेरे को पता करना था कि में कहा तक कि पीस कोचिशन पे हूं तो इसलिए टेस्ट देता था उसमें जो जो गलतिया होती थी उनको एक उसमें से मानलों फिफ्टी कोचिंट अपने बन गए तो उनको अलग से लिख लिख लिया और उनसे रिलेटेट जो भी उनको अलग से नोट स बना ले ताकि अब मेरे को उड़े साथ नहीं पढ़ने प और छोटी सी बात करना चाहूँगा आपने टेस्ट की बात करें के टेस्ट से टेंब करना जूरी है अनलाइज करना जूरी है तो शायद ऐसा भी होता होगा हमेशा कंसिस्टेंसी नहीं बनी रहती कि मार्क्स अगर 60 में से 40 50 30 कितने भी आ रहे हैं उपर नीचे हमेशा होते हैं जब नंबर कम आएंगे तो नेचुरल सी बात है थोड़ा सम फ्रस्टेट हो जाएंगे जब नंबर ज़ादा आएंगे तो हम बड़ी खुश हो जाते हैं इस ज भारा से मैच किया उस और गोराव लिख के सर्च किया तब आपका नंबर मुझे मिला और तब मुझे बजला कि हाँ आपने इंडिया टॉप किया है मैं साब से क्यों पूछ रहा हूं क्यों जो आपका नंबर चेक क्या तो मैं दिखा कि आप हमारे एक एफो वाला बैस था और एक REO वाला था, उसके अंदर भी आप थे, मतलब आपने उस एक्जाम के लिए प्रिपेर किया, तो कही ना कही माइन में कि इनसीक्योरिटी थी, कि यार, AFO में नहीं होगा, तो मुझे वहाँ भी करवाना है, और टेस्स देते ही, टाइमिक फ्रॉस्टेशन भी होती है, कि यार, अगर नंबर कम आगे, तो बुरा सा लगता है, तो इस जर्नी में, अगर करनाम, इनको बहुत बरी होता, तो मेरे को, मतलव को जब भी about iota, एक में सोच लेता था, कि मुझे ये नहीं करना है, क्योंकि पापा का भी सबनाथा, मेरे कि मैं में job करूँ, तो उन्होंने मेरे को पढ़ाया Day Houractic जब भी में दी मोजुन दूटा रहता था, जब भी मैं पढ़ता था, अर जहाँ भी मधिसे पढ़ता था, तो अक प् goofy時 को कहुछे 70-20 ऐसा, जहान था रशा आरजज्पू दिमागर ने धमाग उनाम, आण पो झता। के लिए ही मतलब दिखता था में मुबाइल कोलता था एक लिए चलता था गुड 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 ओके ओवरोल स्ट्राटेजी आपकी शियर कीजिए कि आपने कैसे कैसे क्या क्या प्रिपेर किया सो देट हमारे बच्चे भी उसे सीख सके और उसे फोलोगा सकें 2ले स्ट्राटेज से 6 ठार में यह मैंने रा पैससे से खंक Reynolds फोगे उसे आइस सबस्ट्राट था मेरा लावो धिर दो मैंने पड़ा टो तो इंश से मेरा डोंबर शर तो भी मैंने पढ़ा था मैं इन वहीं जोंड की निने करें से और से को». मेरा बेस तो थो यहां से मैं तो हर बार उचीज को डोवारा नहीं यही बड़ता है कि Click उसे चैभाय करणी हільंग सिक्ति निपए लिए सब्सक्राइब रें तो 15-20 questions अपने कम गलत बनते थे तो उनको लिखते थे उनको याद किया दीरे दीरे बढ़ते बढ़ते questions कम होते जाते थे बाल-बाल चीज़े repeat थे थे पुस्यों repeat होते हैं तो अपने को ज लियाद हो जाते हुआ कि लिए था था मेरा और बढ़ने का तो यही था कि मैं घर से बाल जाता हा निहीं था मैं बढ़ने कामी रहता मैं सब्दूर अंदर ही गहता था गर्मी और सुबह से पढ़ना रहता था और विए अ क्यून दब तब ताइम वेस्ट नहीं किया मैंने जाए था सोभे से मेर बंपалосьते से मु कि ओर अधे से घी थैरी लाग है थैरग लात को सूने तक चलता ही थैर जा लोग को अटे जाना भी उता काई टा तो सामने से बात बी करता था तो मतलब दिमाग में कुछ रहा रहा है तो ज्शिया झाला नी जाता था मैं किसी सही से बिल नहीं पाता था जब और वह सारे सिकायट भी करते हैं मिलता नहीं आता नहीं जाता नहीं पर अब क्या बता हूं पर अब क्या बता हूं को सब्सक्राइब करूंगा कि आपने बोला सबसे पहले तो वो self-evaluation कि जो मैं गलत कर रहा हूं जो नहीं कर रहा हूं से आपने रिपीट किया सारा नहीं करना बट हाँ वो करना है self-evaluation बहुत important है second part आपने social connectivity की बात करी फिर चाहे वो social media आपने बोला कि facebook नहीं चलाता था friend से कम मिला हाँ ऐसा भी है शायद कि goal achieve करना है ultimately सपनों को देखना पड़ेगा या तो अपने दूर होते हैं या सपने दूर होते हैं बिल्कुल है ना और एक आपने जब बात करी selective study कि वो पढ़ रहा हूं जो मुझे नहीं आता that means आज के time computer exam में हमें study नहीं selective study करना ज्यादा इंपोर्टेट है गोर्व जी लास्ट बात आपसे पूछना जाओंगा लोग बहुत आपकी वीडियो को देख रहे हैं और वो चाहा रहे हैं कि आपकी ऐसा बोल दे जो उनके भी काम आई तो लास्ट कोशन मेरा आपसे हमारे students के लिए आपका क्या मैसेज है स्टुएंट के लिए यह है कि अगर आपका लक्ष्छ है कि हमें अग्रिकेटर फिल्ड ऑफिसर बनना है तो दूसरी चीज़ों को भूलना पड़ेगा छोड़ना पड़ेगा कुछ समय के लिए जैसे भी क्या होता था कि मेरे भी दोस्ते इस अभी किसी के सादिय में रिजया पाया किसी के लिए ता तो एक बात यह है कि अगर अगर कुछ कर लो गई या बन जाव गए ना तो बहुट जा जाए ना तो वह जो नाराज हो रहे ना उनकी विराई बदल जाएगी तुमार तो यह है कि अगर हम टो उसके लिए लगाता दर्व है क्यांकि अरबर कोस्क्ता स्क्रश्यक्रम क्का कर तूर उसका है मैं मी यह ज़िएतनेもの करना इस यह क्ते स Glaiक jetzt고 सब्सक्रशए सब्सक्राइब करें मिन दो इस्टा पर मैंने सभी दूसरों को फोड़े समय के लिए अन्फोलो कर दिया दोस्तों अगरा कोगी और जो खास दोस्ते वही थे बाकी नहीं थे और सारे अगरिकल से जैनल मैंने फॉलो कर रहे तो मैं यह भी खोलता था तो मेरेको काम ही आथा था मेरे मेरे मैं सा इसके कर देश्ट में जो नहीं आता था जैसे कोशन नहीं तो उससे रेलेटेट जैसे टेबल में से कोश्चन है और कहीं से टोपिक से नहीं बन रहा है तो पूरा टॉपी कढ लिया मैंने इस बार ऐसे इस तेडी लिए गोरो जी बहुत बहुत धन्यावाद शायद ये बहुत आसान है मेरे लिए कहना कि आपने इंडिया में नमबर वन रेंक लिए लेकिन मैं समझ सकता हूँ इस नमबर रेंक के पीछे कितनी स्ट्रगल है और वो आपकी बातों से शायद मैं देख भी पा रहा हूँ कि मैं ऐसा काहँ और कहता हूँ कि सपने जिनके ओंची और मस्त होते हैं इंतिहां उनके जबर दसत होते है तो अफ कोर्स जैसा इंतिहां आपने दिया शायद कुछ लोग क्यूंकि रात जो मैं आपसे बता रहा था मुझे रात ही बता जला मुझे पता ही था चार दिनों से बट उस student ने जो दो जटा है उसने मुझे यही बताया मैंने का तेरे पास क्यों आया यह हिसर मुझे अगली बार टॉप करना है तो I think सपने important है पूरे तब होंगे जब हम सपने देखे गोरव जी एक बार फिर से आपको बदा ही दूँगा All India Top करने के लिए Thank you so much हमारे से जुडने के लिए and हमारे वीवर्स के लिए Thank you so much हमारी वीडियो के साथ जुडने के लिए मिल तब आपको नेक्स वीडियो में गोरव जी, thank you so much जाहिन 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 जाहिन